सब्सक्राइब कीज़े वाट्स कुकिंग चैनल को और बेल आइकन बटन दबाईए मेरी हर नई रेसिपीज को सबसे पहले देखने के लिए है दोस्तों आप सबका मेरी चैनल वाट्स कुकिंग में स्वागते हो और आज हम बनाने वाले है फेमस सीफूद रेसिपी जिसका नाम है प्राउन बिरियानी यह बहुत डिलिशस है और बहुत आसान है बनाना अगर आप सीफूद लवर हो तो प्लीज आप इसे डेफिनेटल शुरू करते हैं प्राउन बिरियानी बनाने के लिए हम लेंगे प्राउन्स जो हमने लिए है आधा किलो बास्मती चाबल 250 ग्राब एक बढ़ा प्यास बारिक कटा हुआ एक टमाटर बारिक कटा हुआ दो हरेमेज तीन से चार चम्माज दही दस बारा चम्माज तेल दस बारा लसुन और एक अधर का तुकड़ा आधा नेमबू नमक स्वादा नुसार थोड़ी से हिमली दो चम्माज लाल मिर्श पाउडर दो चम्माज गरम मसाला एक चम्माज हल्दी पाउडर धनिया गार्निशिंग के लिए और हमने लिए हैं सूखे गरम मसाले जिसमें हैं तेज पत्ता चकरी फुल लॉंग और काली मिर्श तो चलिए प्राउन बिर्याने बनाना शुरू करते हैं प्राउन्स को पहले हम अच्छे सी साफ कर लेंगे इसके ऊपर के स्किन निकाल लेंगे इसके बाद प्राउन्स को हम चाकू के मदद से हलका सा कट कर लेंगे और इसके अंदर जो काली धागे जैसी चीजे इसे हम निकाल लेंगे इसे निकालना बहुत ज़रुरी है वरना पेट खराब हो सकता है, इसके बाद हम प्रॉंस को मारिनेट करेंगे, इसके लिए हम एक मारिनेशन पेस्ट बनाएंगे, इसके लिए हम एक मिक्सिंग जार लेंगे, उसमें हम डालेंगे लसुन, अद्रक का तुकड़ा, हर इमेज, धनियापत्ता, फिर हम इसमें डालेंगे इमली में हम 7-8 चमच पानी डालेंगे और उसे अच्छे से निचोड लेंगे फिर हम इस इमली के पानी को मिक्सिंग जार में डालेंगे और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से 1 मिनिट के लिए मिक्स कर लेंगे तो लीजे हमारी मैरिनेशन पेस्ट रडी हो गई है सारे मसाले जैसे कि हम उसमें डालेंगे एक चम्मच गरम मसाला आधा चम्मच हल्दी पाउडर एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर नमक स्वादानुसर फिर हम इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच दही निम्बू को हम निचोड के डालेंगे और इन सारी चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारी चीजे अच्छे से mix होने के बाद हम प्रॉंस को ढखकर एक 15-20 मिनिट के लिए रखेंगे प्रॉंस को जादा देर marinate करने की ज़ुरत नहीं होती है फिर हमें एक बड़ा सा बाउल लेंगे उसमें हम तेल डालेंगे और उसमें हम डालेंगे सारे सूखे मसाले उसके बाद हम प्यास डालेंगे और प्यास को अच्छे से golden कलर आने तक हम भून लेंगे प्यास भूनने के बाद हम उसमें पेस डालेंगे जो हमने marination के लिए बनाई है फिर हम डालेंगे टमाटर और उसे थोड़ी देर हम पकाएंगे टमाटर और प्यास अच्छे से गल जाने के पाद हम उसमें बच्चे हुए सारे मसाले डालेंगे जैसे आदा चमच हल्दी एक चमच गरम मसाला एक चमच लाल मिर्च पाउडर लाल मिर्च आप आपकी स्वाद के हिसाब से डाल सकते हो इन सारी चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे फिर हम उसमें प्राउंज डालेंगे और उसे हलकी हातों से हम मिक्स कर लेंगे और इन सारी चीजों को हम ढग कर पाच मिनट के लिए पकाएंगे पाच मिनट के बाद हम इसमें बासमती चावल डालेंगे चावल को प्रॉंस के साथ हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे फिर हम उसमें देड गलास पानी डालेंगे और स्वादानुसर नमक और इन सारी चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फाइनली हम थोड़ा धनिया डालेंगे फिर हम इसे धखकर 10 मिनिट के लिए पकाएंगे बीच में हम एक बार धखकन खोल के चेक करेंगे और फिर से इसी धखकर पकाएंगे 10 मिनिट के बाद आप देख सकते हो कि आपकी बिर्यानी रडी हो चुकी है बहुत अच्छी और टेम्टिंग खुश्बो आ रही है तो लीजे आपकी यम्मी टेस्टी प्राउन बिर्यानी रडी है